लोग बेस 10 58 plus 1 इसको multiply किया log base 10 37 over 36 है तो आपके पास यह वाली value आजाएगी अब अगर आप observe करें तो इस TF-IDF दो काम कर रहे हैं frequency को भी weightage दे रहे हैं और अगर एक word जो बहुत ज़्यादा documents में आ रहा है उसको penalize भी कर रहे है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं full के case में 36 58 1 और 4 यह भी अपने impact कर रहे है 36 की वज़ए से यहां पर 0.019 answer आ रहा है 58 ज़्यादा बड़ा नमबर है तो इस वज़ए से यहां पर 0.021 आ गया 1 बहुत ही चोटा नमबर है तो यहां पर भी small हो गया and so on TF-IDF की बेशमार applications है इसको हम word similarity में use कर सकते हैं similarly information retrieval system में यह extensively use हो रहा है playism detection में इसको use कर सकते हैं news recommendation में इसको extensively use किया जा रहा है और अगर आपने दो different text documents हैं उनको compare करना है और उनके version को compare करना है तो आप इस technique को use कर सकते हैं